नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको बताने वाले हैं ई श्रम कार्ड बनने के बाद में क्या आपके खाते से पैसे कटेंगे। जी हाँ साथियों, अगर आप असंगठित श्रमिक कार्ड UAN CARD बना लेते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट एक साल तक आपको फ्री में बीमा कवर देगी, क्या उसके बाद में भी आपके खाते से पैसे कटेंगे? अगर कटेंगे तो कितने कटेंगे, ये हम आपको बताने वाले हैं। साथियों, ई श्रम कार्ड से जुड़े बैंक अकाउंट से पैसे कटने संबंधित एक भाई ने कमेंट किया है। ओके गूगल नाम का यूजर है, एक यूट्यूबर ने वीडियो बनाकर बोल रहा था कि जो ई श्रम कार्ड बनवाया है उसके खाते से तीन सौ उनहत्तर रुपया वर्ष कटौती की जाएगी। उन्होंने लिखा, क्या यह सच है? आपने तो वीडियो में बताया कि इसमें कोई कटौती नहीं होगी। जी हाँ साथियों, हमने आपको बताया कि कोई भी पैसा नहीं कटेगा। दूसरे यूजर ने हमें व्हाट्सएप में मैसेज किया, बीमा दे रही सरकार को फ्री में दे रही है, सुनने में आ रहा है कि एक साल तक सरकार करेगी, उसके बाद में अकाउंट से कटेगा, इसको कंफर्म करके बताइए सर। तो साथियों, हमारे द्वारा आपको प्रूफ के साथ में दिखाया जाएगा कि आपके खाते से पैसे कटेंगे या फिर नहीं कटेंगे। साथ ही एक साथी ने कहा है कि बेरोजगारी के पेमेंट कब आएंगे, तो यहाँ पर हम आपको बता दें कि इस ई श्रम कार्ड बनने के बाद में आपको किसी प्रकार का कोई बेरोजगारी भत्ता या फिर बेरोजगारी के रुपए नहीं दिए जाएंगे। यहाँ पर गवर्नमेंट उन योजनाओं का लाभ देगी जो श्रमिकों के लिए बनेगी। गवर्नमेंट जब भी कोई विपदा आएगी, आपदा आएगी, महामारी आएगी, उस टाइम आपको आर्थिक सहायता दी जाएगी। साथियों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप सभी का स्वागत है। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करें ताकि आपको आपके काम आने वाले योजनाओं के वीडियो मिल सकें। साथ ही इस वीडियो को लाइक और सपोर्ट कीजिए। साथ ही दोस्तों, इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सभी लोगों को पैसे कटने संबंधी जो भ्रम है वो उनके दिमाग से निकल जाए। तो आइए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि इसके लिए पात्रता क्या है, यानी कि ई श्रमिक कार्ड, असंगठित श्रमिक कार्ड, UAN CARD बनाने के लिए पात्रता क्या है। साथियों, ई श्रम कार्ड केवल असंगठित क्षेत्र के कर्मचारियों का बनेगा जिसकी आयु 16 से उनसठ वर्ष के बीच में होनी चाहिए। साथ में आयकर दाता नहीं होना चाहिए, ईपीएफओ या फिर ईएसआई का सदस्य भी नहीं होना चाहिए, उन्हीं का ये ई श्रम कार्ड बनेगा, असंगठित श्रमिक कार्ड बनेगा। दोस्तों, ये अश्रमिक कार्ड केवल 38 करोड़ लोगों का ही बनेगा और अब आप किसी भी नज़दीकी सीएससी सेंटर पर जाकर बनवा सकते हैं और कॉमन सर्विस सेंटर वाले बिल्कुल आपको फ्री में बनाकर देंगे, क्योंकि उनको एक ई श्रम कार्ड बनाने के बीस रुपए मिलेंगे। अब हम आपको बताते हैं कि ई श्रम कार्ड बनाने का उद्देश्य क्या है। ई श्रम कार्ड पूरे देश में मान्य होगा। आपदाओं में डीबीटी के माध्यम से कामगारों को सहायता राशि सीधे बैंक खाते में पहुंचाना, यानी कि जब भी कोई आपदा आएगी तो उनके सीधे खाते में ट्रांसफर पैसे किए जाएंगे। असंगठित कामगारों के लिए सामाजिक सुरक्षा योजना को कार्यान्वित करना है। साथ ही कामगारों को उनके कौशल विकास तथा काम के अवसर तलाशने में मदद करेगा और बार बार पंजीकरण से मुक्ति मिलेगी। तो ई श्रम कार्ड, असंगठित श्रमिक कार्ड, UAN CARD बनाने का ये मुख्य उद्देश्य है। साथियों, एक बार फिर से हम आपको बता दें कि असंगठित श्रमिक कार्ड, UAN card, e shram card किन का बनेगा। छोटे और सीमांत किसान, खेतीहर मजदूर, शेयर क्रॉपर्स, मछुआरे, पशु में लगे हुए, बीड़ी रोलिंग, लेबलिंग और पैकिंग, बढ़ई, नमक कार्यकर्ता, ईंट भट्टों और पत्थर में काम करने वाले, खदानों में काम करने वाले, आरा मिलों में काम करने वाले, साथ में ही घरेलू कामगार और नाई, रेशम उत्पादन कार्यकर्ता, बढ़ई, चर्म शोधन कार्यकर्ता, सामान्य सेवा के अंदर हाउस नौकरानी, स्ट्रीट वेंडर, मनरेगा कार्यकर्ता, आशा कार्यकर्ता, दूध डालने वाले किसान, प्रवासी श्रमिक, घरेलू कामगार, नाई, सब्जी फल विक्रेता, समाचार पत्र विक्रेता, रिक्शा चालक, ऑटो चालक, भवन और निर्माण कर्मी, चमड़े के कामगार, बुनकर, लेबलिंग और पैकिंग, यानी कि इनमें से कोई भी एक काम करता है तो उनका ई श्रमिक कार्ड बन सकता है। वो अपने नज़दीकी किसी भी कॉमन सर्विस सेंटर, जन सेवा केंद्र पर जाकर बनवा सकता है और ये ई श्रम कार्ड पूरे देश में मान्य होगा। साथियों, अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर नहीं जुड़े हुए हैं तो अपने नज़दीकी सीएससी सेंटर पर जाकर आप अपना बायोमेट्रिक सत्यापन करके भी ई श्रमिक कार्ड बना सकते हैं। अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने सीएससी सेंटरों पर स्टार्ट कर दिया गया ई श्रमिक कार्ड बनाना। साथियों, अब हम बात करते हैं मुख्य पॉइंट पर, यानी कि हम ई श्रमिक कार्ड बना लेते हैं, उसके बाद में जो हमारे अकाउंट नंबर जुड़े हुए हैं क्या उसमें से कोई पैसे कटेंगे या फिर नहीं कटेंगे। दोस्तों, ये यहाँ पर सवाल दिया गया है, ये हमने नहीं लिया गया है, ये ऑफिशियल वेबसाइट भारत सरकार की लेबर डिपार्टमेंट की है। यहाँ पर ये प्रश्न दिया गया है, क्या पंजीकरण के बाद कामगार के बैंक खाते से कोई कटौती होगी? तो यहाँ पर साफ उत्तर दिया गया नहीं। सामाजिक सुरक्षा योजनाओं के अंतर्गत लाभों या फिर केंद्र या फिर राज्य सरकार द्वारा प्रदाय अन्य लाभों की सीधे कामगार के खाते में बाधा रहित प्रदायगी सुनिश्चित करने के लिए बैंक विवरण प्राप्त किए जा रहे हैं। अर्थात डायरेक्ट जब भी गवर्नमेंट श्रमिकों के खाते में पैसे डालेगी उस टाइम उनको अकाउंट की जरूरत पड़ेगी और इसलिए वो अकाउंट नंबर ले रही है। यहाँ पर अकाउंट लेने का मतलब ये है कि गवर्नमेंट जो भी लाभ देगी वो उन श्रमिकों के सीधे खाते में ट्रांसफ़र हो, इसलिए गवर्नमेंट को बैंक डिटेल चाहिए, न कि उनके खाते से किसी प्रकार की पैसे की कटौती की जाएगी। तो साथियों, आप सभी ने प्रूफ देख लिया, ये हमारे द्वारा कोई सवाल नहीं दिया गया है, ये केंद्र सरकार का लेबर डिपार्टमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पर दिए गए सवाल और उनके जवाब हैं। तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं। चलिए, फिर भी आपके मन में एक सवाल ज़रूर होता है कि हमारी बीमा हो जाएगी, एक साल गवर्नमेंट भरेगी, उसके बाद में क्या उस बीमा के हमारे बैंक खाते से पैसे कटेंगे? बिल्कुल आपका सवाल जायज़ है। हालांकि हम आपको बता देते हैं कि गवर्नमेंट ने फिलहाल एक साल के लिए फ्री किया गया है और हो सकता है कि एक साल बाद में लाइफ टाइम के लिए फ्री कर दें। ये ज़रूरी नहीं है कि आपके खाते से पैसे काटें। अगर पैसे काटेंगे तो कितने रुपए आपके, मान लीजिए अगर आप 18 साल से पैसे कटवाते हैं तो 70 साल तक ये बीमा रहती है, 18 से 70 साल के बीच में, तो कितने रुपए आपको देने होंगे? जबकि इसमें मृत्यु और दुर्घटना पर 2 लाख रुपए और 1 लाख रुपए मिलते हैं। आइए साथियों, जो ई श्रमिक कार्ड के बारे में फ्री में जो एक साल तक के बीमा का लाभ देने के लिए बात की गई है वो है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। जी हाँ साथियों, आपको इस बीमा का लाभ एक साल तक फ्री में मिलेगा और गवर्नमेंट ने फिलहाल एक साल के लिए कहा है, हो सकता है कि इसे लाइफ टाइम के लिए फ्री कर दें। साथियों, जिस टाइम आप किसी भी बैंक में अपना सेविंग अकाउंट या फिर करंट अकाउंट खुलवाते हैं उस टाइम आपसे एक फॉर्म भरवाया जाता है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना का, यानी कि आप जिस टाइम बैंक अकाउंट में अपना खाता खुलवाते हैं उसी टाइम आपकी ये बीमा हो जाती है।
और साथियों, आपकी बीमा सिर्फ एक ही अकाउंट में होती है, न कि बार बार। मान लीजिए चार पांच बैंक अकाउंट में आपने अकाउंट ओपन करवाया तो ऐसा नहीं है कि चार पांच बैंक अकाउंट से आपकी ये किस्त कटेगी, केवल एक ही अकाउंट से कटेगी। और हो सकता है कि ई श्रमिक कार्ड में जो बात की गई है बीमा देने की, वो पहले से आपके अकाउंट में एक्टिव है और हर साल आपके खाते से पैसे कट रहे हैं। अब सवाल ये आता है कि एक साल में कितने रुपए कटेंगे। जी हाँ साथियों, जो यूजर ने कमेंट कर हमें बताया गया था कि एक साल के तीन सौ उनहत्तर रुपए कटेंगे, वो गलत है। दरअसल जो ई श्रमिक कार्ड के माध्यम से जिस बीमा का जिक्र किया गया, फ्री में देने के लिए कहा गया, वो प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना है, जिसकी साल में बारह रुपए किस्त है। जी हाँ साथियों, अगर मान लीजिए आपके खाते से पैसे कटेंगे, अभी पहली बात तो यह कटेंगे नहीं, अगर कटेंगे तो बारह रुपए कटेंगे, जिसमें आपको दो लाख रुपए तक बीमा कवरेज मिलेगा। और साथियों, दुनिया में ऐसी कोई भी ऐसी स्वास्थ्य बीमा सुरक्षा बीमा योजना नहीं है जो आपको बारह रुपए में दो लाख रुपए तक का कवरेज दे। आइए साथियों, हम आपको इस प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के बारे में थोड़ा आपको बता दें। ये योजना एक बैंक खाते रखने वाले अठारह से सत्तर वर्ष की आयु वर्ग के उन लोगों के लिए जो एक जून से इकतीस मई की कवरेज अवधि के लिए योजना में शामिल होने या फिर स्वतः आहरण समर्थन को इकतीस मई या उससे पहले अपनी सहमति प्रदान करते हैं। वार्षिक नवीनीकरण आधार पर उपलब्ध आधार बैंक खातों के लिए प्राथमिकता केवाईसी होगी। योजना के अंतर्गत दुर्घटना मृत्यु होने पर और पूर्ण विकलांग होने के लिए जोखिम कवरेज दो लाख रुपए तथा आंशिक विकलांग पर जोखिम कवरेज एक लाख रुपए। खाताधारक के बैंक खाते से स्वतः आहरण सुविधा के जरिए एक किस्त में बारह रुपए की वार्षिक प्रीमियम की कटौती की जानी है। ये योजना सार्वजनिक क्षेत्र की साधारण बीमा कंपनी या किसी अन्य साधारण बीमा कंपनी द्वारा जो इस उद्देश्य के लिए बैंकों के साथ उन्हीं पर आवश्यक अनुमोदन तथा सहमति से पेशकश करने के इच्छुक हैं, पेशकश की जा रही है। और साथ ही जो ई श्रम कार्ड में एक साल के लिए जो फ्री बीमा का लाभ मिलेगा, हो सकता है कि जो पहले से लाभ मिल रहे हैं, पहले से बारह रुपए कट रहे हैं जिनके खाते से, उन्हीं के लिए फ्री हो, क्योंकि ये नहीं कहा गया है कि नए लोगों को भी रजिस्ट्रेशन किया जाएगा, क्योंकि इस बीमा में रजिस्ट्रेशन होने के लिए आपसे एक सहमति फॉर्म भराया जाता है। ऑटोमेटिक कोई भी बीमा आपके खाते से एक्टिव नहीं की जाती है। अब हम आपको बताते हैं कि प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के लाइफ टाइम के आपको कितने रुपए जमा करने होते हैं। जी हाँ साथियों, ये बीमा है अठारह से सत्तर साल के बीच में। मान लीजिए अगर आप सत्तर साल से अठारह साल घटाएंगे तो आपके पास साल बचेंगे बावन, यानी कि बावन साल से हम इंटू बारह गुना करते हैं तब हमारे पास आ जाएगा कि हमें कितने रुपए जमा करवाने होंगे। यानी कि हमें टोटल छह सौ चौबीस रुपये लाइफ टाइम के जमा करवाने होंगे। बावन साल के हमें केवल छह सौ चौबीस रुपये ही जमा करवाने होंगे और हमें जोखिम कवरेज मिलेगा दो लाख रुपए और आंशिक विकलांगता पर जोखिम कवरेज मिलेगा एक लाख रुपए और साल में आपको बारह रुपए जमा करवाने होते हैं। ये ऑटोमेटिक आपके खाते से कटते हैं। वहीं अगर एक जून से इकतीस मई के बीच में अगर आपके खाते में बारह रुपए नहीं होते हैं तो ये बीमा उसी दिन उसी टाइम बंद हो जाती है और आगे आपके खाते से पैसे नहीं कटेंगे। तो साथियों, उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि असंगठित श्रमिक कार्ड UAN card बनाने के लिए आपको कोई भी पैसे नहीं कटेंगे आपके खाते से।
जो ये बीमा है ये केवल हो सकता है उनके लिए जो पहले से पैसे कट रहे हैं बारह रुपये साल के, उनके लिए फ्री हो। यहाँ पर ये नहीं कहा गया है कि नए रजिस्ट्रेशन किए जाएंगे। आप सभी को बता दें कि इस बीमा में रजिस्ट्रेशन होने के लिए bank account number, Aadhaar number और एक ऑफलाइन फॉर्म बैंक में भरकर देना होता है। उसके बाद में ये बीमा एक्टिव होती है। ऑटोमेटिक किसी के खाते में ये बीमा एक्टिव नहीं की जाती है। साथियों, भारत में कुल जनसंख्या 135 करोड़, जिसमें से 38 करोड़ लोगों को ही ये ई श्रम कार्ड UAN card बनेगा। तो आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि लिमिटेड लोगों का ये ई श्रमिक कार्ड UAN card बनेगा। तो साथियों, अगर आप पात्र हैं तो ऐसा नहीं हो कि आप पात्र होते हुए भी गलत सूचना देखकर ई श्रमिक कार्ड से वंचित रह जाएं। साथियों, ई श्रमिक कार्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये केंद्र सरकार की योजना है और आप अपना ई श्रमिक कार्ड जरूर बनवाइए। आज के वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा आप में कमेंट कर बताएं। वीडियो देखने धन्यवाद साथियों। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।